पिछले कुछ सालों में सुडोकू पजल बहुत ट्रेंड में आया है। बड़े तो खेलते ही हैं, उनको अच्छा लगता है खेलना कई लोगों को। आजकल पेरेंट्स चाहते हैं कि उनका बच्चा सुडोकू सीखे और सुडोकू खेले, just because it's a puzzle and ये आपके बच्चे के दिमाग को शार्प करता है। और बिल्कुल ठीक बात भी है, बच्चों को पजल्स खेलते रहना चाहिए, उन बल्कि हम पेरेंट्स को उनको एनकरेज करना चाहिए कि वो पजल्स खेलें। नमस्ते, स्वागत है आपका mummytuber में। जैसे आपने सुना ही है, आज मैं सुडोकू पजल की बात करने वाली हूँ। तो इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आप अपने बच्चे को सुडोकू खेलना कैसे सिखा सकते हैं, मतलब फाइव इयर्स एंड अबव के बच्चे को सुडोकू खेलना कैसे सिखा सकते हैं। स्टेप वाइज स्टेप मेथड बताऊंगी, प्रोसेस बताऊंगी। डायरेक्ट सुडोकू शो करने से पहले, वो जो थ्री बाई थ्री का ग्रिड होता है वो वो शो करने से पहले आपको अपने बच्चे को प्रिपेयर करना कैसे करना चाहिए वो चीज़ करने के लिए, ये मैं पूरा बताने वाली हूँ। मेरे चैनल पे और भी वीडियोस हैं ब्रेन गेम्स, पजल से रिलेटेड। प्लेलिस्ट का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगी, वहाँ से जाके चेक कर लीजिए। मैंने कई ब्रेन एक्टिविटीज़ उसमें दिखाई हैं।
सबसे पहले आपको इस तरीके से शुरू करना है। डायरेक्टली आपको ये ग्रिड नहीं देनी है या इससे बड़ी जो ग्रिड होती है थ्री इंटू थ्री की, वो ग्रिड नहीं देनी है। आपको सिंपल शुरू करना है। ये आप अपने चार साल के बच्चे को भी बता सकते हैं। तो यहाँ पे है पुट द मिसिंग कलर। मैंने चार कलर्स के डॉट स्टिकर्स यूज़ किए हैं। आप चाहे तो क्रेयॉन्स कर सकते हैं या कोई भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी स्टिकर। मेरे पास ये डॉट स्टिकर्स पड़े थे, इसीलिए मैंने इनका यूज़ किया है। सो आपको मैंने यहाँ पे चार कलर्स के किए हैं, पिंक, ग्रीन, येलो, ऑरेंज। अब यहाँ पे मैंने ऑरेंज, येलो, पिंक दिया है और बच्चे को बताना है इनमें से कौन सा कलर मिसिंग है और ये डॉट स्टिकर निकाल के लगाना है। तो यहाँ पे ग्रीन मिसिंग है तो यहाँ पे ये लगाना है। इधर पे जैसे यहाँ पे येलो, पिंक एंड ग्रीन, तो बच्चे को बताना है कौन सा मिसिंग है, ये ऑरेंज मिसिंग है, ऑरेंज स्टिकर आएगा। Now coming on to the third step, same इसी की तरह है, जस्ट थोड़ा लेवल बढ़ गया है, कॉम्प्लिकेट, थोड़ा कॉम्प्लिकेट की है। यहाँ पे अब A B C D E F यानी कि सिक्स लेटर्स हैं एंड कौन सा लेटर मिसिंग है वो करना है। तो A C D E F, यहाँ पे कौन सा मिसिंग है, B. This is easy one क्योंकि यहीं पे क्लू है कि बी मिसिंग है, बट आगे मैंने जंबल कर दिए हैं। So B C D A E, which one is missing? F is missing. C A B F E, D is missing. And trust me, जितना ईजी लग रहा है उतना है नहीं। तो ये सब बच्चे को आ, एक तरीके से क्या मिसिंग है, कौन सा आएगा, ये बताने के लिए ये एक्टिविटीज़ हैं जो कि सुडोकू करने से पहले ज़रूरी है। आप इसको भी तब तक प्रैक्टिस कराइए जब तक बच्चा आसानी से कर ना ले। नाउ नेक्स्ट, अब ये आता है थोड़ा सा एक ऊपर का लेवल। सो हियर यहाँ पे मैंने सिर्फ ए बी सी तीन लिए हैं एंड बच्चे को यहाँ पे आप ये समझाइए, बेटा इस लाइन में क्या है, इस लाइन में ए है, बी है, कौन सा नहीं है, ए बी सी में से सी नहीं है। The child will put C.
यहाँ समझाइए ए है, सी है, कौन सा नहीं है, एंड ये भी समझाइए साथ में उसको कि these are the rows and these are the columns. इनको बोलते हैं हम रोज और इसको बोलते हैं हम कॉलम्स। ओके, अब ये समझाइए बेटा, कोई भी लेटर एक रो में एक ही बार होना चाहिए, एक कॉलम में एक ही बार होना चाहिए। तो अगर ए है तो ए यहाँ पे भी दूसरा ए नहीं होना चाहिए एंड यहाँ नीचे भी दूसरा ए नहीं होना चाहिए, क्योंकि यही सुडोकू का बेसिक रूल है। अब यहाँ पे ए बी और ए बी सी में से कौन सा मिसिंग है? सी। अब यहाँ पे उससे कहिए देखे कि आप क्या लिखोगे, सी ए, ठीक है, और यहाँ पे भी ए सी, यानी कौन सा लेटर आएगा जो यहाँ भी नहीं है और यहाँ भी नहीं है, बी आएगा। ओके, एंड यहाँ ये देखिए मैंने यहाँ पे डॉट स्टिकर्स पे लिख दिया है, जिससे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाए एक्टिविटी, बच्चा यहाँ से लगा के यहाँ पे करेगा। नेक्स्ट इज थोड़ा सा, जैसे इसमें आपने देखा कि मैंने सिर्फ दो ही जगह ब्लैंक छोड़ी, ठीक है, थोड़ा शुरुआत में इजी करने के लिए। यहाँ पे मैंने काफ़ी जगह इस वाले में ब्लैंक छोड़ी है, तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी लेवल बढ़ा दिया है, यहाँ शेप्स दे दिए हैं। एंड हिंट के लिए आप चाहें तो ये नहीं भी देना चाहें तो दे सक, मतलब मत दीजिए, बट हिंट के लिए बच्चे के लिए थोड़ा सा ईजी करने के लिए मैंने यहाँ पे ये दे दिया है, जिससे बच्चे को पता रहे कि अच्छा इन तीनों में से कोई शेप आएगा। अब circle, square, so which shape is missing over here? Star. यहाँ पे अब देखना है, अब उससे कहिए बेटा स्टार देखो यहाँ पे एक ही है, यहाँ पे रिपीट नहीं होना चाहिए, यहाँ पे रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे इन दोनों में एक और स्टार नहीं भर सकते हो। फिर आप क्या करोगे, तो ये देखो स्टार, सर्कल, क्या मिसिंग है यहाँ पे, ये स्क्वायर। नाउ अगेन दो जगह ब्लैंक है, तो बच्चे को ये भी समझाइए कि यहाँ से आप देखोगे ऐसे आप आ, ये रोज़ में देखोगे तो आपको दो ब्लैंक्स मिल रहे हैं, लेकिन कॉलम में देखोगे तो आपको एक ही ब्लैंक मिल रहा है, यानी ये कॉलम में फ़िलहाल फिल करना इजी है। तो ये भी समझाइए कि जहाँ पे ज़्यादा चीज़ें दी गई हैं वहाँ का देखें, जिससे थोड़ा आसान हो जाएगा करना। सो यहाँ पे क्या है, स्टार, स्क्वायर, सर्कल, अब यहाँ square, circle, star. Okay, next step में अगेन कॉम्प्लेक्सिटी लेवल थोड़ा बढ़ाया है। आप जैसे देख सकते हैं थ्री रोज एंड थ्री कॉलम्स, अब यहाँ पे चार रोज एंड चार कॉलम्स हैं, ठीक है। सो आ, ये कलर्स भरने हैं। अगेन कॉन्सेप्ट वही है कि कोई भी कलर ना यहाँ रिपीट होना चाहिए ना यहाँ रिपीट होना चाहिए। सो, अब बच्चे से को जब बच्चे को आप कहेंगे, वो क्या करते हैं बच्चे की शुरू में देखते हैं या फिर रैंडम देखते हैं। यहाँ पे आपको जैसे मैंने पहले बोला समझाना ज़रूरी है कि जहाँ पे ज़्यादा दिए गए हों जिस रो में या कॉलम में, वो देखो कि क्योंकि उससे आपके लिए ईजी हो जाएगा।
तो अगर बच्चा ये देखे तो उससे कहिए ये मत देखो, आप ये देखो, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी तीन दिए हुए हैं, आपको सिर्फ एक ही फिल करना है। So which one is missing? Missing orange is missing. Okay, now ऐसे फिर और देखने को कहिए। अब ये देखो यहाँ पे वन टू और ये थ्री दिए गए हैं, ओनली वन इज मिसिंग। तो आप यहाँ पे क्या होगा, yellow, green, orange, which colour is missing? Blue is missing. Now blue, green, yellow, which colour is missing? Orange is missing. तो इस तरीके से, और फिर समझाते जाइए। देखो ब्लू मिसिंग है और यहाँ पे ऑरेंज भी हो गया, तो ब्लू और ऑरेंज हो गया। देखो ब्लू ना यहाँ पे कहीं रिपीट हो रहा है ना यहाँ पे कहीं रिपीट हो रहा है। शुरुआत में आपको थिंक अलाउड करना पड़ेगा, मतलब आपको जो सोच रहे हैं वो आपको बच्चे को बोलना पड़ेगा एंड बच्चा जो सोच रहा है वो भी आपको बुलवाना पड़ेगा। बिकॉज, uh, जैसे मैंने पहले कहा कि ये logical thinking है एंड कई बार बच्चों को खुद से नहीं आती है, हमें डेवलप करनी पड़ती है बच्चों की। नाउ नेक्स्ट वन, अब ये प्रॉपर है, सो इसमें मैंने ऐसे ग्रिड दे दी है। अगेन जैसे ये, आ, बच्चे से कहिए सिर्फ one two three four numbers, one two three four में ही आपको सब यहाँ पे फिल करना है। रूल इज सेम, फोर अगर एक बार यहाँ आ गया तो अब यहाँ और यहाँ नहीं आ सकता। अगेन बच्चे से कहिए कि देखो थ्री वन टू इस ग्रिड में सबसे ज़्यादा भरे हुए हैं नंबर्स, तो आप यहाँ से शुरुआत करो। यहाँ से शुरुआत करोगे तो आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। सबसे इजी यही तरीका है कि जहाँ पे ज़्यादा भरे हुए हैं वहाँ से शुरुआत करो। तो one two three, what will come? Four. Now again see one two and four, what is missing? Three is missing, so three will come here. अब बच्चा यहाँ पे, अ, उसके लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, तो as I said think aloud करिए, मतलब जो आप सोच रहे हैं वो ज़ोर से बोल के सोचिए, बच्चा जो सोच रहा है उससे बुलवाइए। तो अब ये देखिए, आ, उससे कहिए बेटा यहाँ पे फोर थ्री आ गया, आप, आ, कौन-कौन से मिसिंग हैं इस ग्रिड में? वन एंड टू। तो अगर हम यहाँ पे टू लिखेंगे तो क्या लिख पाएंगे? नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि टू तो ऑलरेडी यहाँ पर है, तो दो दो टू साथ में नहीं हो सकते। तो हमें टू कहाँ लिखना पड़ेगा? हमें टू यहाँ लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पे टू थ्री फोर लिखा, which one is missing in this grid? One. ये देखो अब यहाँ पे भी अलग-अलग हो गए ना numbers. Similarly one two four, which one is missing? Three. अब ये पूरा ग्रिड देख सकते हो या इस तरीके से आप पूरा रो भी देख सकते हो। तो four two three, which one is missing? One is missing. ठीक, अब यहाँ पे वन टू, आप क्या इस लाइन में आप थ्री लिख सकते हो? हाँ लिख सकते हो, लिखना ही पड़ेगा, बट क्या यहाँ लिख सकते हो? नहीं, यहाँ नहीं लिख सकते, क्योंकि फिर यहाँ पे भी थ्री हो जाएगा। तो आपको थ्री कहाँ लिखना पड़ेगा? थ्री यहाँ लिखना पड़ेगा। Four will come here and one will come here.
तो अब वीडियो यही होता है ख़त्म। आप भी अपने बच्चे के साथ बैठ के सुडोकू खेलिए, उसको सिखाइए, मिल के खेलिए। फन एक्टिविटी है, अपने बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करने के अच्छे तरीके हैं ये सब। और देखते रहिए MummyTuber India. नमस्ते।
I run online Jolly Phonics classes for kids and workshops for adults. If you are interested in it, kindly drop me an email at mummytuberindia at the rate gmail.com. Thank you.